नवस्कार आप देख रहे हैं दबंदी भारत जाता है कि गिरा हुआ धन पाना सफलताओं का संकेत होता है इसके जरीए ईश्वर ये बताना चाहता है कि आप अब सफलता की तरफ बढ़ रहे हैं और आपको ईश्वर का साथ प्राप्त है हलाकि इस अचानक धन मिलने पर आपको सहियंग से काम लेने की जरूरत है क्योंकि अचानक धन मिलना इश्वर दोरा आपकी दायतवी की परिक्षा लेने का भी संकेत हो सकता है इसके अलावा रहा में मिले अचानक धन को पूरवजों से जोड़ कर भी देखा जाता है कहा जाता है कि ये धन हमें पूरवजों के आदेश से मिलता है इसके माध्यम से पूरवज भी ये जानना चाहते हैं कि आने वाले समय में आप इस धन का इस्तमाल किस तरह के कामों में कर रहे हैं सड़क पर मिला हुआ धन दरसल सही माईनों में आपकी परिक्षा होती है आपको ये परिक्षा एक विवस्तित तरीके से पार करनी चाहिए जैसे कि उस धन का कुछ भाग जरूरत बंद लोगों को दें उसका कुछ भाग मंदिन में अर्पित कर दें और इसका कुछ भाग अपने खराब समय के लिए रखें अचानक से मिले हुए धन का इस्तमाल कभी भी अपने धनिक खर्चों में न करें अगर आप रहा में मिले धन का इस्तमाल मोज मस्ती में करते हैं तो कहीं न कहीं आगे चल कर आपको इसका नुक्सान उठाना पड़ सकता है दरसल इसके माध्यम से इश्वर को ये संकेत मिलता है कि आप में धायत उठाने की चमता नहीं है इसी तरह धन का खोना भी उचित नहीं माना जाता लेकिन खोए हुए धन के जरिये इश्वर आपके धहरे की परिक्षा लेता है जैसे कि धन कोने के बाद व्यक्ति क्या करता है क्या वो किसी को परतालित करता है या इश्वर की शरण में जाता है या फिर से धन अरजित करने के प्रियासों में जोड़ जाता है धन्क होने के माध्यम से ही सही लेकिन व्यक्ति को अपने दैत्वों का एसास होता है अगर धन्क होने के बाद व्यक्ति किसी गलत काम में लग जाता है तो उसे इसका परणाम भी जल्द मिल जाता है। देश दुनिया के और भी हवरों के लिए देखते रहे हैं। दबंदे भारत।